नमस्कार दोस्तों, देश विदेश की ताजा खबरों के लिए हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब कर बैल आइकन जरूर दबा दें। आतमत्या किसी भी समस्या का निदान नहीं होता। पूरी दिली इस्सित गीता कॉलोनी इलाके में नामी टिक टॉक इस्टार सिया ककर ने अपने गर में फंदा लगा कर आतमत्या कर ली। ये दुखत है। महें 16 साल की उम्र में सिया ने बड़ा मुकाम हासिल किया था। डांस में मायर सिया बहुत होनहार थी और उसके हुनर की चलते सोशल मीडिया पर उसे 11 लाक लोग फॉलो करते थे। वहीं इस्टाग्राम पर भी करीब 91,000 लोग उससे जुड़े हुए थे। सिया के सुसाइट करने से दुखी प्रशन सव शोशल मीडिया पर अपने अपने अंदाज में याद कर रहे हैं। सेलेपिटी के चलते दिल्ली पुलीस बेहत सतर्क होकर जांच कर रही है। पुलीस दुश्मनी लेन देन समय कहीं एंगल को जोड़ कर जांच कर रही है। पुलीस सिया के दोस्तों, रिष्टेदारों और कॉलेज की सैपाटियों से भी पूस्ताच कर रही है। एक दिन पहले यानि बुद्वार को वीडियो अपलोड करने के बाद बेहत खुश नजर आ रही सिया ने। खुदकुशी क्योंकि इसका अफलाल पता नहीं चल पाया है। पुलीस को मौके से ही कोई सुसाइड नोट भी बराबन नहीं हुआ है। पुलीस ने सिया का मोबाइल फोन जब्द कर लिया है। पारिवारिक सूत्रों का कहना है कि सिया को कुछ लोग दम दे रहे थे। इससे वह परेशान थी। उदर पुलीस अधिकारियों का कहना है कि जांच के बाद ही इस पर किसी तरह की टिपनी की जा सकती है। फिलाल शव को पोश्माटम के बाद परिवार को सौप दिया गया है। तो दोस्तों जांकारी अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।